Class twelfth chapter seven integrals exercise 7.1 7.1 में आपको हम सिखाएंगे इंटीग्रेशन कैसे होता है, ठीक है। इस क्वेश्चन में बोला है an anti derivative, anti derivative integrals को हम एंटी डेरिवेटिव भी बोलते हैं, एंटी डेरिवेटिव, ठीक है। कह रहा है इसको इंटीग्रेशन करना है किस मेथड से, मेथड ऑफ इंस्पेक्शन से करना है हमें। अगर ये वर्ड ना लिखा होता तो हम इसको कैसे करते, तो हम इसको कैसे करते, पहले हम वो देखते हैं फिर मैं आपको बताता हूँ। अगर ये ना लिखा तो हम सिंपल सा इंटीग्रेशन कर लेते, sine two x d x का इंटीग्रेशन करते, क्या आता, साइन का क्या होता है, माइनस में कॉस टू एक्स है तो टू एक्स, एक्स के साथ जो भी लगेगा वो नीचे आ जाता है प्लस सी, हो गया इंटीग्रेशन, सिंपल सा ये integrals हो गया, इसका आंसर आ गया, ठीक है। अगर इसने मेथड ऑफ इंस्पेक्शन लिख दिया तो इसको हम कैसे करेंगे देखते हैं, इसका आंसर क्या आएगा। अब इस वाले मेथड की वजह से हमें सोचना पड़ेगा किसका डिफरेंशिएशन साइन एक्स होता है, किसका डिफरेंशिएशन साइन एक्स होता है। हाँ भाई कॉस का होता है, कॉस का डिफरेंशिएशन क्या होता है, साइन एक्स होता है। तो हम करेंगे कॉस, कॉस का डिफरेंशिएशन करेंगे, क्या करेंगे, कॉस का differentiation, differentiation of cos two x का करेंगे क्योंकि तभी साइन टू एक्स मिलेगा। मुझे ऐसे का डिफरेंशिएशन करना है जिसका डिफरेंशिएशन क्या मिल जाए, साइन मिल जाए। कॉस का डिफरेंशिएशन क्या होता है, माइनस में, माइनस में साइन टू एक्स और इसका क्या मिलेगा, टू एक्स का टू, चेन रूल जो आपने पढ़ रखा होगा चैप्टर फाइव में ही पढ़ा होगा आपने। इसके बाद मुझे इसका इंटीग्रेशन करना है तो इन दोनों को मैं यहाँ से हटा देता हूँ, ये माइनस इधर शिफ्ट हो जाएगा और ये टू नीचे आ जाएगा, तो वन बाई टू माइनस में one by two d x cos two x और यहाँ पे आ जाएगा साइन टू एक्स। बाकी तो सबको हटा दिया मैंने, ये थोड़ा सा सही नहीं लग रहा है, इसको अंदर डाल देते हम लोग इधर डी एक्स, इसको हो जाएगा माइनस में half cos two x sine two x, sine two x, यानी इसका जो इंटीग्रेशन है वो ये होगा, ठीक है। तो इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, ये होगा माइनस में half cos two x plus c. C अभी आपको थोड़ी देर बताऊंगा क्योंकि हो स-, अच्छा हम इसमें सी नहीं लगाएंगे, एक चीज़ और बात है, सी क्यों नहीं लगाएंगे, क्योंकि इसने बोला एन एंटी डेरिवेटिव, सिर्फ एक ही निकालना है, प्लस सी क्या होता है। अच्छा एक चीज़ और देखो बाई, मान लो मैं किसी का डिफ्रेंशिएशन कर रहा हूं, मैं सी हम क्यों लगाते हैं इसके बारे में बता रहा हूँ। मान लो अगर मेरे को डिफ्रेंशिएशन करना हो थ्री, मान लो x square x square by two plus seven, इसका डिफ्रेंशिएशन करना है, ठीक है। सिंपल सी बात है, इसका सॉरी इक्वल नहीं, डिफ्रेंशिएशन करना है इसका, इसका डिफ्रेंशिएशन करना है तो इसका क्या आएगा, टू आगे आ जाएगा, ये तो टू पहले से लिखा था यहाँ पे, इसका क्या आएगा, टू एक्स आ जाएगा, और कांस्टेंट का क्या होता है, जीरो, यानी हमारे पास आ जाएगा कितना, एक्स, कितना आ गया, एक्स। इसका डिफरेंशिएशन ये आ गया, यानी इसके इंटीग्रेशन, सॉरी <laughs> इंटीग्रेशन कह रहा हूँ, इंटीग्रेशन, इसका इंटीग्रेशन वापस यही आना चाहिए। अगर इसका डिफरेंशिएशन ये आ रहा है तो इसका इंटीग्रेशन वापस यही आना चाहिए। अब हम देखते हैं इसका integration, integration of x d x का, एक्स की पावर इसमें क्या हो जाता है, वन प्लस वन अपॉन में वन प्लस वन, हमारे पास क्या है, एक्स स्क्वायर बाय टू। अब ये देखो ये तो आ गया, लेकिन ये कांस्टेंट नंबर तो आया ही नहीं। वो कांस्टेंट नंबर क्या हो सकता है हमें पता ही नहीं है भाई, सेवन भी हो सकता है, एट भी हो सकता है, नाइन भी हो सकता है। तो हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, प्लस सी लगा लेते हैं। भाई कोई भी वो कांस्टेंट नंबर हो सकता है, वो जीरो हो या ना हो, ठीक है, कुछ भी हो सकता है, इसलिए हम लोग यहाँ पे सी लगाते हैं। हमें पता नहीं रहता ना कि क्या है वो। यहाँ पे देखो ये आ गया, इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो वापस यहीं तक ही पहुंच पा रहे हैं, कांस्टेंट नंबर तक हमें नहीं पता लगेगा, तो इसके लिए हम लोग सी लगा देते हैं, ठीक है। अच्छा, इसमें सी क्यों नहीं लगा रहे, क्योंकि इसने बोला एन एंटी डेरिवेटिव, सिर्फ एक ही बताना है, तो ये हो गया, और हो सकता प्लस सी लगाएंगे तो कुछ भी हो सकता है, इसलिए इसमें सी मत लगाओ, ठीक है। अच्छा, अब हम ये सेकंड वाला देखते हैं। सेकंड वाले का क्या करेंगे, अगर हम नॉर्मली इंटीग्रेशन देखें, अगर हम इसको नोट कर लेना, पहला हो गया हमारे पास, दूसरा देखते हैं हम लोग। दूसरा वाले में हमें क्या बोला है, cos three x, cos three x. अगर हमें नॉर्मली इंटीग्रेशन करना हो cos थ्री एक्स का, cos three x d x का, cos का क्या होता है integration, sine, sine three x upon three plus c, क्योंकि इसका डिफ्रेंशिएशन ये होता है ना, इसका इंटीग्रेशन क्या हुआ, साइन थ्री एक्स, और ये जो है थ्री वो नीचे आ जाएगा। सिंपल सा हमारा आंसर हो गया। लेकिन इसने मेथड ऑफ इंस्पेक्शन बोला है, तो हम लोग इसका करेंगे कि जो cos x है किसका डिफरेंशिएशन होता है, हम यहां से शुरुआत करेंगे, किसका डिफरेंशिएशन होता है, cos x, यानी डिफरेंशिएशन किसका होता है, साइन का होगा, साइन से cos बनता है, तो साइन थ्री एक्स लिखना पड़ेगा, क्योंकि थ्री एक्स का ही होता है cos में, मतलब यहाँ पे थ्री तभी आएगा, अगर मैं एक्स नहीं थ्री नहीं लिखूंगा तो थ्री आएगा ही नहीं, तो लिखना पड़ेगा। cos साइन का क्या होगा, cos थ्री एक्स, और इस थ्री का डिफरेंशिएशन क्या होगा, थ्री।
है ना, चेन रूल, इसका वापस हो गया, फिर इसका डिफरेंशिएशन वापस क्या हो गया, थ्री एक्स, थ्री एक्स का थ्री। अब इस थ्री को नीचे ले आओ, one by three d x हो जाएगा साइन थ्री एक्स और यहाँ आ जाएगा कॉस थ्री एक्स। अब ये थ्री सही नहीं लग रहा तो इसके अंदर डाल दो इसको, one by three sine three x, नीचे भी अपॉन में भी लिख सकते हो, एक ही बात है। अब यानी इसका जो इंटीग्रेशन होगा वो ये होगा, देखो ये मैं पहले ही लिख चुका हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, one by three sine three x, simple सा है इसको, ठीक है। अगर ये सब ना लिखा होता मेथड ऑफ इंस्पेक्शन तो हम लोग सीधा यही कर देते, ठीक है। अब हम करते हैं थर्ड, थर्ड वाले में देखो e की पावर x, यहाँ तो टू एक्स है, अगर मैं आपको बता रहा हूँ e की पावर x का इंटीग्रेशन क्या होता है, e की पावर ई एक्स ही होता है, e की पावर x होता है। अगर मैं इसका डिफ्रेंशिएशन करूं तो भी सेम ही होता है, ठीक है। अब यहाँ पे बन गया हमारे पास थर्ड क्वेश्चन, थर्ड यहाँ पे लिख देते हैं, थर्ड वाला, थर्ड को हम सॉल्व करते हैं। थर्ड में हमारे पास क्या बोला है, e की पावर टू एक्स, थर्ड वाले को दे रखा है e की power two x. Third question मैं आपको बता दूं, e की पावर x का इंटीग्रेशन e की पावर x होता है। अगर हमारे पास सिंपल अगर ये आता तो मैं क्या करता, इसको e की पावर टू एक्स जो मैंने x के साथ बोला था अगर होगा तो वो टू नीचे आ जाएगा, सीधा आंसर खत्म हो गया, बस यही है, ठीक है, और कुछ करने की जरूरत नहीं है। लेकिन मेथड ये बोला है तो इसकी वजह से हम लोग सोचेंगे किसका डिफ्रेंशिएशन e की पावर टू एक्स होता है, किसका, इसी का सेम का ही होता है। डिफ्रेंशिएशन ऑफ e की पावर टू एक्स का डिफ्रेंशिएशन ही e की पावर टू एक्स होता है, और टू एक्स का फिर डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो टू आ जाएगा। ये डिफ्रेंशिएशन कर रहा हूँ, सेम आ जाएगा, फिर टू एक्स का टू, चेन रूल हमने पढ़ा था, इसको नीचे ले आते हैं, वन बाई टू ई की पावर टू एक्स, ई की पावर टू एक्स, ये हाफ अंदर चला जाएगा, ई की power two x by two लिख लो, ऐसे लिख लो। तो इसका इंटीग्रेशन क्या हो गया हमारे पास, ई की power two x by two. देखो ये मैं पहले आपको सॉल्व कर चुका हूँ, ठीक है। अगर मेथड नहीं लिखा होता तो आप नॉर्मली सीधा ये आंसर लिखो, चलेगा, एक ही बार में आंसर आ जाएगा, बार बार ये सब करने की जरूरत नहीं मेथड ऑफ इन्फेक्शन लिखने की, मतलब इन्होंने लिख रखा तो हम कर रहे हैं। हो गया हमारे पास। क्वेश्चन करते हैं हम लोग फोर्थ, बस ये पांच क्वेश्चन ही है, इसके बाद तो फिर हम नॉर्मली जैसे इंटीग्रेशन करते हैं वैसे ही करेंगे, धीरे धीरे करते रहेंगे, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन में क्या बोला है हमारे पास, integration of a x plus में बी का स्क्वायर डी एक्स। अगर ये नॉर्मली क्वेश्चन हम लोग सिर्फ कोई मेथड ना का इस्तेमाल ना करके सिंपल तरीके से करते थे बहुत आसान होता, बहुत आसान, इसको कुछ करने की जरूरत नहीं। इसके पहले फार्मूला ओपन कर दो, ठीक है। क्या होगा उसका, ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में टू ए बी, ठीक है, ये डी एक्स लग गया। अब इसका क्या हो जाएगा, A square x square plus में बी स्क्वायर प्लस में टू ए बी एक्स, ठीक है। आगे पीछे भी लिख सकते हो, कई बार A square plus two A B plus B square भी लिख सकते हो। क्या है? अब सबको इंटीग्रेशन को हम लोग अलग अलग कर लेते हैं। क्या कर लेते हैं, अलग अलग कर लेते हैं। अलग अलग का करने का मतलब जैसे A square x square d x अलग कर लेते हैं, इंटीग्रेशन बी स्क्वायर को डी एक्स को अलग कर लेते हैं, प्लस में टू ए बी एक्स को अलग कर लेते हैं। जो कांस्टेंट नंबर होते हैं इसको हम बाहर ले आते हैं इंटीग्रेशन से, इस पर कोई फर्क ही नहीं पड़ता। तो ए स्क्वायर इसको हम लोग क्या करते हैं, इसको बाहर ले आते हैं, कांस्टेंट नंबर को बाहर लिखते हैं, इंटीग्रेशन से हम लोग क्या करते हैं, बाहर करते हैं। तो यहाँ पे वन डी एक्स बच गया और यहाँ बच गया ओ टू ए बी तो बाहर लिख लें पहले, टू ए बी अंदर बच गया एक्स डी एक्स। अगर हम देखा जाए तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर का क्या होता है, अब सिंपल सिंपल बच गया। एक्स स्क्वायर का क्या होता है, एक पावर ऐड होगी, देखो यहाँ पे एक्स स्क्वायर का क्या होगा, integration x two plus one, एक ऐड हो जाती है, नीचे भी एक टू प्लस वन तो थ्री हो जाएगा, यानी एक्स की पावर थ्री बाई थ्री, ये ना टू प्लस वन, एक्स की पावर थ्री बाई थ्री, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर तो ये हो जाएगा एक्स की power three by three plus में बी स्क्वायर तो ऐसे रह गया, इसका एक्स आ जाएगा, इंटीग्रेशन इसका एक्स आ जाएगा वन का, और टू ए बी इसका आ जाएगा एक्स स्क्वायर बाय टू। आप इसको नॉर्मली सॉल्व करना चाहो तो यहाँ से कट जाएगा ये, बस ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है, सिंपल सा ये आंसर आ गया, ठीक है। अब इसके अंदर हम कैसे करेंगे, इसका integrals कैसे करेंगे, अब हम वो देखते हैं। मेथड ऑफ इंस्पेक्शन, किसका डिफरेंशिएशन ये होगा। डिफरेंशिएशन में क्या होता है, एक पावर वो होता है ना, इधर का आ जाता है, आगे आ जाता है, फिर एक कम हो जाता है। तो हम क्या करेंगे, हमें पता है इसकी पावर थ्री का ही होगा। डिफरेंशिएशन हमारे पास किसका होगा, ए एक्स प्लस बी की पावर थ्री का ही डिफरेंशिएशन होगा। इसका डिफरेंशिएशन क्या होगा हमारे पास, थ्री ए एक्स प्लस बी का स्क्वायर, ठीक है भाई, इसका डिफरेंशिएशन यही तो होगा, थ्री आगे आ जाएगा ये। अब वापस इस कांस्टेंट का मतलब इस ब्रैकेट के अंदर होगा, इसका फिर से करेंगे, चेन रूल लग रहा है, ये आगे आया थ्री, फिर इसमें आएगा थ्री माइनस वन टू आ गया, आपको डिफरेंशिएशन तो आता ही सब, इसका करेंगे तो ए आ जाएगा, ठीक है। अब इनको हम क्या कर लेते हैं, नीचे ले आते हैं, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये थ्री ए नीचे आएगा, वन बाई थ्री ए आ गया हमारे पास, ऑफ डी डी एक्स आ गया, ए एक्स प्लस में बी का होल क्यूब, यहाँ पर जाएगा ए एक्स प्लस बी का थ्री स्क्वायर, ठीक है। अब क्या होगा हमारे पास, इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसको अंदर रख लेते हैं हम लोग, और अंदर रख नहीं सकते, क्यूब है इसके बाद, ठीक है, तो इसको हम यहाँ पर रख लेते हैं बाहर, d A d x one by three a और ब्रैकेट में ए एक्स प्लस बी का होल क्यूब, ये हो गया, प्लस में ए एक्स प्लस में बी का स्क्वायर, यानी इसका डिफरेंशिएशन होगा। आप कहोगे सर ये मैच नहीं करा, जब आप इसको ओपन करोगे तो सेम यही आएगा नंबर, सेम यही नंबर आएगा। ओपन करके इसको देख लेना, ए प्लस बी का होल क्यूब का फार्मूला यही होता है, आप इसको ओपन करके देख लेना, सेम यही आएगा नंबर इसके अंदर, ठीक है। तो हमारा क्या आ जाएगा इसका आंसर, वन बाय थ्री ए और ए एक्स प्लस बी का होल क्यूब, सेम आंसर आएगा, ठीक है। इसको ओपन करोगे तो सेम आंसर आएगा, वही आएगा, ठीक है। अब हमारे पास आ गया फिफ्थ वाला, फिफ्थ देखते हैं हम लोग, इसको नोट कर लेना। फिफ्थ में हमें क्या बोला है, फिफ्थ भी हमारे पास सेम ही है, वही मेथड से करना है, तो हम लोग इस मेथड से कर लेते हैं। इस मेथड से हमें करने को बोला है। मेथड में हम लोग को सोचना बड़ा डिफिकल्ट हो जाता है कई बारी, तो बस ये पांच ही क्वेश्चन है, इसके बाद है भी नहीं क्वेश्चन ये इस टाइप के, सिर्फ पांच ही क्वेश्चन है। एक फिफ्थ लास्ट पार्ट बच गया। लास्ट पार्ट में क्या बोला है, इंटीग्रेशन किसका करना है हमें, साइन टू एक्स माइनस में फोर ई की power three x d x, ठीक है। अगर ये नॉर्मली क्वेश्चन होता बिना मेथड के, फिर देखो हम लोग कैसे करते, साइन टू एक्स माइनस में फोर ई की power three x d x, integration हम अलग अलग कर सकते हैं इसको, sine two x d x इसको अलग कर लिया, माइनस में फोर ई की power three x d x. अभी क्या है, आप बिल्कुल नए नए पढ़ रहे हो तो मैं आपको एक एक स्टेप करके दिखा रहा हूँ, फोर बाहर करेंगे अगले स्टेप में, वरना तुम डायरेक्ट भी कर सकते हो इसको। क्या कर सकते हो, डायरेक्ट भी कर सकते हो, फोर ई की power three x d x. अब इसका क्या कर रहा था हमने, कॉस साइन का क्या होता है, कॉस माइनस में कॉस, इंटीग्रेशन में जो भी आंसर सी में आएगा उसका साथ माइनस आता ही है। इंटीग्रेशन में जिसका भी आंसर सी में आएगा उसके साथ माइनस लगेगा, देख लेना पूरी इंटीग्रेशन में, ठीक है। माइनस में कॉस टू एक्स अपॉन में टू, इसका जो टू था वो नीचे आ गया, माइनस में फोर ई की पावर थ्री एक्स अपॉन में थ्री, जो इसका जो थ्री था वो नीचे आ गया, प्लस सी, हमारा आंसर हो गया। लेकिन हमें इस मेथड से करना है तो फिर इसको एक एक करके हम लोग देखते हैं। हम लोग हम किसका डिफ्रेंशिएशन करें कि आ जाए, उससे पहले हम लोग पहले इसको ब्रेक कर लेते हैं। क्या कर लेते हैं, ब्रेक। इसमें भी ब्रेक कर लेते हैं, वरना तो पूरा देखते देखते हम तो समझ में ही नहीं आएगा कैसे होगा ये। इसको भी हम लोग पहले ब्रेक कर लेते हैं। क्या कर लेते हैं, ओहो ब्रेक करा ही नहीं मैंने, ब्रेक कर लेते हैं।
यहाँ पे डी एक्स हो गया माइनस में फोर ई की power three x d x. ये तो आप समझ गए थे, फोर ऐसे फोर ऐसे बाहर निकाल लिया था मैंने, ठीक है। अब किसका इंटीग्रेशन मतलब किसका डिफरेंशिएशन ये होता है, हमें इसका पता लगाना है। किसका डिफरेंशिएशन ये होता है, हम यहाँ से करते हैं। ये वाला हमने पता इस वाले क्वेश्चन में कर ही रखा था पहले, ये पहले से सॉल्व कर रखा था। जो पहले वाले मेथड में सेम का प्रोसेस करता है वो लगा के आप इसमें यहाँ पुट कर देना, यहाँ पे पुट कर सकते हो। सेम प्रोसेस वही है, वही क्वेश्चन तो है। देखो ये जो पहले वाले क्वेश्चन में था ये वाला, ठीक है। इसमें कैसे हमने करा था कि किसका डिफरेंशिएशन साइन टू एक्स, किसका डिफरेंशिएशन, किसका डिफरेंशिएशन, किसका differentiation cos sine two x होता है, तो माइनस में sine two x into two. Differentiation में क्या होता है, जो स्टार्ट सी से होता है उसका आंसर माइनस में आता है, ठीक है। अच्छा, कॉस का क्या होता है डिफरेंशिएशन, साइन टू एक्स, और चेन रूल से टू आ गया। अब इसको नीचे कर देते हैं हम लोग, तो d y by d x इसके अंदर ही कर देते हैं, माइनस में कॉस टू एक्स अपॉन में टू यानी कि साइन टू एक्स। तो इसका हमें डायरेक्ट मिल गया, इसका हम लोगों का इसका सीधा आंसर क्या लिखेंगे इंटीग्रेशन में, साइन ओ सॉरी ये रहा कॉस माइनस में cos two x upon two minus में फोर। अब हम इसका अगर हम देखना चाहें इसका किसका डिफरेंशिएशन, इसको इसके बाद यहाँ के बाद मैं ऊपर कर देता हूँ, यहाँ पे इसको इरेज कर देते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब हम किसका डिफरेंशिएशन ये होगा, सेम वही, ये तो उसी का डिफरेंशिएशन होगा, किसका, e की पावर थ्री एक्स का डिफरेंशिएशन, e की पावर थ्री एक्स ही होता है, e की पावर थ्री एक्स, और इस थ्री एक्स का चेन रूल से क्या होगा, इंटू थ्री आ जाएगा, फिर थ्री नीचे आ जाएगा, यानी e की पावर थ्री एक्स अपॉन में थ्री नीचे आ गया, e की पावर थ्री एक्स, यानी इसका इंटीग्रेशन ये होगा। तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे e की फोर तो बाहर आ गया था, कांस्टेंट था, e की पावर थ्री एक्स अपॉन में वो ये ना थ्री, ये इसका इंटीग्रेशन हो गया, ये इसका आंसर हो गया। देखो मैंने भी ये निकाल रखा पहले से, मैंने इसको पता कर दिया था, ये था, ठीक है। हमें अगर ये मेथड ना लिखा होता तो हम लोग डायरेक्टली ऐसे ही कर देते सॉल्व, कुछ करने की जरूरत नहीं थी। मेथड लिखने की वजह से हमें इस तरीके से करना पड़ा हमें, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या है, अब हमें ऐसे नहीं करना, अब हमें नॉर्मल इंटीग्रेशन जैसे करते हैं वो करेंगे। बहुत आसान आसान है, एक एक स्टेप देखते रहो, अपना आप हो जाएगा।